सब 1888 में हालवास तथा लिनार्ड ने जो है फोटो इलेक्रिक एफेक्ट को एक्स्प्लेइन करने के लिए जो एक्स्पेरिमेंट किया था उस एक्स्पेरिमेंट का जो सेटप था वो आपको यहां पर इस फिगर में दिख रहा है यहाँ पर इस figure में देखे तो जो है यहाँ पर यह एक vacuum glass का tube है और इसमें देखे तो दो जो है metal की plate है एक तो यहाँ पर यह और दूसरा यहाँ पर यह और यहाँ पर देखे यह एक emitter लगा हुआ है जो की current को indicate करता है और यहाँ पर देखें यह एक voltmeter लगा हुआ है जो कि यहाँ पर बताता है कि इन दोनों ही plate के बीच का potential difference कितना है और यहाँ पर यह potential divider है इस जोकी को जो है हम आगे पीछे करके जो potential difference है इन दोनों ही plate के बीच में उसे हम change कर सकते हैं और यहाँ पर यह एक reversing switch है जिससे कि हम यहाँ पर इन दोनों ही plate का जो plus और minus होगा उसे हम change कर सकते हैं और यहाँ पर यह एक battery लगा हुआ है तो अब देख लेते हैं कि उन्होंनों इस तरह से experiment किया था तो सबसे पहले हम यह देखेंगे कि यहाँ पर जो photo electric current का flow होगा उस पर light के intensity का क्या effect पड़ता है तो उसके लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे सबसे पहले यहाँ पर यह जो jockey है इस jockey को जो है हम ले जाकर के जो है जोड़ देंगे यहाँ पर कुछ ऐसे तो हमने जोकी को जोड़ दिया यहाँ पर तो अब देखिया अगर हम यह मानते हैं कि इस point का जो potential है वो भी है तो देखें यहाँ पर यह जो connecting wire है इसका resistance negligible होता है तो यहाँ पर कोई भी potential drop नहीं होगा तो फिर यहाँ का जो potential होगा वो क्या होगा वो भी भी ही होगा अब यह जो जोकी है वो भी यहीं से जुड़ा होगा है तो यहाँ पर इस wire में जो है कोई भी potential drop नहीं होगा क्योंकि इस wire का resistance negligible होगा तो यहाँ पर इस जगह का जो potential होगा वो भी भी ही होगा तो देखे यहाँ का potential और यहाँ का potential सेम है तो अब इन दोनों ही plate के बीच में हम का सकते हैं कि कोई भी potential difference नहीं है तो अब यहाँ पर हम मान रहे हैं कि इन दोनों ही plate के बीच का कोई potential difference नहीं है तो अब हम क्या करेंगे कि आब हम यहाँ पर light को incident करेंगे तो यहाँ पर हमने इस plate पर light को incident किया तो जब हम इस पर light को incident करेंगे तो होगा यह कि इस plate में से electron निकलेंगे तो यहाँ पर हमने मालियक इस plate में से electron निकला तो यहाँ पर इस plate में से electron निकल रहा है हमने मालियक यहाँ पर तीन इलेक्टान भी निकला है वो इसे बहुत सारे निकले होंगे लेकिन हम तीन ही यहाँ पर दिखाएंगे क्योंकि हमें चीजों को समझना है और इनका जो काइनेटिक एनर्जी है वो भी अलग-अलग होगा हम मान रहे हैं यहाँ पर इसका काइनेटिक एनर्जी सबसे ज़्यादा उससे जो है इससे कम है और इससे जो है इसका कम है तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी इसका है तो अब इसका काफी ज़्यादा kinetic energy है तो हम ये मान रहें कि ये जो electron है ये यहां तक split तक ऐसे पहुच जाता है जिससे कि यहां पर जो है, ये जो emitter है इसमें हमें देखता है यहां पर deflection इस emitter में हमें देखता है deflection तो यहां पर हम कहते हैं कि current का flow हो रहा है तो चलिए इसे थोड़ा graph में plot कर लेते हैं यहाँ पर हम इसे graph में plot करेंगे तो उसके लिए हमने यहाँ पर यह माल्या की यह जो axis है यह current को indicate कर रहा है और यहाँ पर यह जो axis है यह light के intensity को indicate कर रहा है तो यहाँ पर यह जो axis है यह intensity को represent कर रहा है light के तो चलिए इसे capital letter I से represent कर देते हैं और यह जो current है इसे चलिए अब हम small letter I से represent करेंगे और यहाँ पर हम लिख देते हैं MPR क्योंकि यह current को represent कर रहा है यह axis तो अभी अगर देखे तो जब यहाँ पर कोई भी light incident नहीं करेगा तो कोई लेक्टान नहीं निकलेगा उस समय जो current होगा वो 0 होगा लेकिन जैसे हमने light coincident किया वैसे ही हमें दिखा current तो जब intensity 0 तो current भी 0 उसके लिए यह point हमने मालियक यहाँ पर intensity अभी कुछ इतना है तो फिर current जो है वो कुछ ही यहाँ पर होगा अब हम क्या करेंगे कि अब हम यहाँ पर जो है light का जो intensity है उसे बढ़ा देते हैं तो हमने यहाँ पर light के intensity को बढ़ा दिया frequency भाई है लेकिन हमने light के intensity को बढ़ा दिया तो जब हम यहाँ पर light के intensity को बढ़ा देंगे तो अब ज्यादा से ज्यादा यहां से इलेक्टार निकलेंगे तो अब जो current होगा वो बढ़ जाएगा तो जैसे ही हमने light के intensity को इतना कर दिया वैसे ही current हमने मले वो कुछ इतना हो गया तो वो point हमें कहां मिलेगा वो point हमें कुछ यहां पर मिलेगा और अगर हम intensity को बढ़ा देंगे तो current यहां पर कुछ और बढ़ जाएगा तो अब अगर हम इन सारे ही point को जोड़ देते हैं तो देखे हमें क्या मिलता है यहां पर हमें क्या मिलेगा हमें यहां पर एक ऐसे state line मिलता है इसका मतलब यह है कि यह जो light का intensity है इसके directly proportional है यह जो photo electric current है यह तो यहां पर यह हो गया एक experiment अब यहां से आगे बढ़ेंगे और जो दूसरा वाला है उसको हम समझेंगे दूसरा यह है कि हम मालेंगे कि जो photo electric current flow होगा उस पर यहां पर यह जो potential difference होगा उसका क्या effect पढ़ता है तो अभी यहां से इन सारे ही चीज़ों को यहां से मिटा देते हैं फिलहाल तो अब हम यह माल लेते हैं कि अभी जो है अभी यहां पर जो है potential difference तो फिलहाल 0 ही हम माल लेते हैं और यहां पर जो है हम क्या करता है कि हम यहां पर light को incident करते हैं हमने इस प्लेट पर जो है लाइट को इंसीडेंट किया तो जब हम इस पर जो है इस प्लेट पर लाइट को इंसीडेंट करेंगे तो यहां से जो है इलेक्टान बाहर निकलता है तो यहां से जो है इलेक्टान बाहर निकलता है और यहां पर हम मार रहे हैं कि इस इलेक्टान क kinetic energy सबसे जादा है और उससे कम इसका है और उससे जो है कम इसका है तो अभी भले ही potential difference 0 है लेकिन इसका kinetic energy काफी जादा है जिससे कि हम मान रहें कि यह जो electron है यहाँ पर जो है इस plate तक बहुंच जाता है जिससे कि हमें यहाँ पर photo electric current दिखता है तो चलिए यह पर graph में plot कर लेते हैं तो यहाँ पर यह negative voltage को represent कर रहा है तो यहाँ पर लिक लेते हैं कि यह जो है यह प्लस V voltage को बता रहा है और यह वाला minus V voltage को बता रहा है और यहाँ पर यह जो है यह photoelectric current को बता रहा है तो अभी भले ही potential difference यहाँ पर 0 है 0 भले ही है लेकिन यहाँ पर एक current का flow हो रहा है तो वो current हमने माल लिया कि वो current यहाँ पर कुछ इतना flow कर रहा है अब हम क्या करेंगे कि अब हम जो है यहाँ पर इस reversing switch से जो है क्या करेंगे कि हम यहाँ पर इस side को positive रखेंगे और इस plate को negative रखेंगे और साथ साथ यहाँ पर यह potential difference है इसे आप zero नहीं रखेंगे हमने जोकी को यहाँ पर attach कर दिया जब हम जोकी को यहाँ पर जोड देंगे तो देखी क्या होगा अब यहाँ पर इसका एक खास resistance होगा इतने part का जिससे कि यहाँ पर दिखाएगा कि यह जो है इसमें एक potential difference है यह voltmeter दिखाएगा कि अब इन दोनों ही plate के बीच में इस resistance के current जो है एक potential difference बन गया है जिसका कि यह plate higher potential पे है और यह वाला plate lower potential पे है अब क्या होगा अब यहाँ पर यह higher potential पे यह plate है जिस पे एक positive charge होगा यह इन electron को attract करेगा तो जब यह potential difference नहीं था तब वहाँ पर देखे यह electron इस plate तक नहीं पहुंच पा रहा था क्योंकि इसके पास kinetic energy उतना नहीं था लेकिन आप यहाँ पर यह attract कर रहा है जिससे कि हम यह मान सकते हैं कि आप यहाँ पर यह वाला जो electron है यह भी इस plate तक पहुंच जाता है तो जब और relate आप पहुंचेगा तो देखे यहाँ पर यह current है यह current यहाँ पर बढ़ जाएगा तो अब उसे हम यहाँ पर graph में plot कर लेते हैं तो हमने माल लिया कि हमने जो है यह potential difference है इसे बढ़ा करके जब इतना किया तो हमें current यहाँ पर कुछ इतना मिला तो उसके लिए यहाँ पर यह होगा वो point यहाँ पर अब हम क्या करता है अब हम potential difference को थोड़ा और बढ़ा देते हैं तो यहाँ से हम क्या करेंगे कि हम इस jockey को इस jockey को यहाँ से हटा करके ले जाएंगे यहाँ पर जोड़ देंगे कुछ ऐसे तो अब चुकि यहाँ पर देखें तो जो resistance होगा वो अब ज़्यादा हो जाएगा तो यहाँ पर potential difference बढ़ जाएगा जैसे ही potential difference बढ़ जाएगा वैसे ही अब यहाँ पर यह जो higher potential पर है plate वो अब और ज्यादा electron को attract करेगा तो अब यहाँ पर यह वाला जो electron नहीं पहुच पा रहा था अब यह भी पहुच जाएगा तो जब यह भी पहुच जाएगा तो अब ज्यादा से ज्यादा इस plate तक electron पहुच रहे हैं तो यहाँ पर current जो है वो और बढ़ जाएगा तो यहाँ पर हमने माल लिया कि current जो है current यहाँ पर जब हमने voltage इतना कर दिया current यहाँ पर कुछ इतना बढ़ करके हो गया तो अब अगर हम और ज्यादा potential difference को बढ़ा देते हैं तो current और ज्यादा नहीं बढ़ता है क्यों? क्योंकि अगर आप देखे तो जीतने electron यहाँ से निकले थे बाहर वो सारे electron इस plate तक पहुच चुके हैं तो अब इसलिए यहाँ पर current और ज्यादा नहीं बढ़ सकता है तो यहाँ पर current जो है अस्थाई हो जाता है अब यहाँ पर जो current है वो नहीं बढ़ता है तो यहाँ पर current बढ़ता गया voltage बढ़ाते बढ़ाते लेकिन एक ऐसा समय आएगा कि आप और ज्यादा यह voltage बढ़ाने पर current नहीं बढ़ता है और हम इस current को जो है saturation current कहते हैं यहाँ पर यह जो आपको current दिख रहा है इस current को हम saturation saturation current कहते हैं तो अब अगर हम यहाँ पर जो है इस plate को negative कर देते हैं और इस plate को positive कर देते हैं और voltage को हम घटाते हैं तो देखे current घटता है कैसे घटता है चलिए देख लेते हैं यहां पर हमने क्या किया हमने इस reversing switch से जो है अब इसे जो है इसे हमने कर दिया negative और इस plate को हमने कर दिया positive तो अब क्या होगा देखें अब यहां पर जो है यहां पर यह जो negative potential यह क्या करेगा यहाँ पर यह इन इलिक्टान को जो है यह रिपेल करेगा तो अगर इसका माल लेते हैं कि काइनेटिक एनरजी काफी जादा है तो यह इलिक्टान यहाँ तक इस प्लेट तक पहुंच जाता है और इसका भी अगर हम माल लेते हैं कि काफी काइनेटिक एनरजी है तो ये भी पहुँच जाता है लेकिन इसका kinetic energy काफी कम है तो इसलिए यहाँ पर यह split तक नहीं पहुच पाता है जिससे कि अब current घट जाएगा तो हमने माल लिया कि हमने यहाँ पर voltage कुछ इतना किया तो current यहाँ पर घट करके current कितना हो गया current यहाँ पर कुछ इतना हो गया तो current जो है घट करके कुछ यहाँ पर इतना हो गया तो अब अगर current जो है घट करके यहाँ पर कुछ इतना हो गया है तो अब अगर हम जो है यहाँ पर potential difference को यहाँ से और बढ़ा देते हैं तो क्या होगा तो अब यहाँ पर जो है जी उतना नहीं है तो इसे भी ये रोख देगा तो अब सिर्फ एक इलेक्टान पहुंचेगा करेंट और घट जाएगा तो हमने क्या किया हमने यहां से जो है बोल्टेज को बढ़ाया तो करेंट यहां पर घट करके कुछ यहां पर हमने माल्यक इतना हो गया जब हमने अब कोई भी जब इस प्लेट तक इलेक्टान नहीं पहुंचेगा तो यहां पर इस एमिटर में कोई भी डिफलेक्षन नहीं होगा तो हमने माल्यक वो पोटेंशियल जो है वो हमें यहां पर मिला जिस पर की करेंट जीरू हो जाता है तो अब यहां से हम यह का सकते हैं कि जैसे जैसे हम negative direction में potential बढ़ा रहा थे वैसे वैसे current घट रहा था और एक voltage ऐसा आया कि यहाँ पर current जीरू हो जाता है क्योंकि कोई भी electron अब इस plate तक नहीं पहुंच पा रहा है यहाँ पर यह जो electron था जिसका कि kinetic energy हम मार रहा है कि सबसे जादा है जो maximum kinetic energy का electron है यह भी यहाँ तक आ करके जो है यह भी वापिस लाट जाता है इस plate तक नहीं पहुंचता है यहाँ पर अगर हम थोड़ा सा भी जो है potential difference को कम कर देते हैं तो यहाँ पर यह maximum kinetic energy का electron है यह इस plate तक पहुंच जाता है और यहाँ पर हमें दिखता है photo electric current फिलहाल तुम्हें आपको बता दूं क कि यहाँ पर यह जो potential है जिस पर की photo electric current zero हो गया है इस potential को हम कहते हैं कि यह है stopping potential तो यह ही है stopping stopping potential जिसे कि हम जो है यहाँ पर भी not से represent करते हैं अब हम यह देख लेते हैं कि यहाँ पर जो maximum kinetic energy का electron है उसका maximum kinetic energy के इनर्जी कितना है यहाँ पर हम maximum kinetic energy को represent कर देते हैं चलिए के max से यह किसके बराबर होगा देखें हमें बता है कि यह जो energy होता है यह होता है charge into potential difference तो electron का जो charge है वो माल लेते हैं वो है e into जिस potential difference पर यहाँ तका करके यह रुख जाएगा तो यहाँ पर potential difference क्या है वो है यहाँ पर stopping potential तो यहाँ पर यह हो गया भी not यहाँ मैं आपको पता दो कि यह जो electron का इतना energy है जब यहाँ से बाहर निकला है यह energy यहाँ पर यहाँ से यहाँ तकाने में घटेगा क्योंकि यहाँ पर negative side है और यह side positive है आगर यहाँ पर यह side positive होता और यह side negative होता तो इतना ही energy इस electron का यहाँ तक आने तक बढ़ता लेकिन यहाँ पर energy का loss होगा तो यहाँ पर यह होगा इस electron का इतना maximum kinetic energy अब चलिए देख लेते हैं कि यहाँ पर जो stopping potential है इस पर जो हम यहाँ पर light incident कर रहे हैं उसके frequency का क्या effect पड़ता है तो उसके लिए हम सबसे पहले तेहाँ पर graph plot करेंगे तो यहाँ पर हमने माल लिया कि यह जो axis है यह current को indicate कर रहा है और यहाँ पर यह जो axis है यह voltage को इंडिकेट कर रहा है, यह प्लस वोल्टेज को बता रहा है, और यहां पर यह जो एक्सिस होगा, यह यह माइनस भी वोल्टेज को बता रहा है, तो अभी यहां पर यह जो एक्सिस है, यह क्या रहा है, यह करेंट को इंडिकेट कर रहा है, तो अभी अगर हम यहां पर यहाँ पर है और यहाँ पर जो हम light incident कर रहे हैं इसका frequency हमने माल लिया कि वो है F1 तो जब हम यहाँ पर potential difference को बढ़ाएंगे तो यहाँ पर current जो है वो कुछ ऐसे बढ़ेगा कुछ ऐसे बढ़ेगा और कुछ देर बाद क्या होगा यह saturated हो जाएगा current कुछ देर बाद बढ़ना पंद हो जाता है । तो यहाँ पर current और ज्याधा नहीं बढ़ता है तो अब अगर हम voltage को यहाँ पर घटाते हैं और negative direction में बढ़ाता है यहाँ पर current जो है कुछ ऐसे यहाँ पर यह घड़ता है और कुछ देर बाद यह 0 हो जाता है हमने बात किया है अभी तक यहाँ पर तो इस potential को हम क्या कहते हैं कि यह है stopping potential फिलहाल तो हम माल लेते हैं कि यह जो potential है stopping potential यह है V01 two one अब हम क्या करेंगे कि आब जो है हम इस plate पर इससे ज़्यादा फ्रिटेंसी का light incident करेंगे तो यहाँ पर जो है हमने इससे ज्यादा light का frequency incident किया तो यहाँ पर जो है हमने हमने frequency को बढ़ा दिया लेकिन intensity अब भी वह है intensity को हमने नहीं बढ़ाय यह ध्यान में रखें, तो जब हम यहाँ पर frequency बढ़ा देंगे, तो भाले ही potential difference यहाँ पर 0 है, लेकिन हमें इस case में जो current मिलेगा, वो ज्यादा मिलेगा, क्यों? क्योंकि आप जो है, यहाँ पर जो electron निकलेगा बाहर, उसका kinetic energy ज्यादा होगा, तो इसलिए हमें थोड़ा current ज्यादा मिलता ह है, अब हम क्या करता है, अब हम यहाँ पर potential बढ़ाते हैं, positive potential को बढ़ाते हैं, तो यहाँ पर यह current है, यह कुछ ऐसे बढ़ता है, और कुछ देर बाद यह फिर से यहाँ पर saturated हो जाता है, कुछ ऐसे, अब हम क्या करता है, अब हम यहाँ पर potential को बढ़ाएंगे, negative direction में, इ यहाँ पर जो है कुछ ऐसे घरता जाता है लेकिन इस case में हमें stopping potential सेम नहीं मिलता है इस case में जो stopping potential होगा वो ज्यादा होगा तो अब यहाँ पर यह होगा stopping potential चलिए इसे माल लेते हैं कि यह भी 0 2 तो यह जो है यह इससे ज्यादा होगा अगर हम माल लेते हैं कि यहाँ पर इसका frequency जो है इसका यह है F1 और इसका जो frequency है यह F2 तो फिर यहाँ पर यह जो F2 है यह F2 बड़ा होगा हम माल रहें F1 से और intensity जो है वो सेम है तो यहाँ आप समझ सकते हैं कि जब हम यहाँ पर frequency को बढ़ाते हैं तो stopping potential बढ़ता है और यहाँ पर इस experiment में अगर आप intensity को बढ़ा देते और frequency वही रखते तो आप यह पाते है कि यहाँ पर जो graph बनता वो कुछ ऐसा बनता कि intensity बढ़ा देते तो यहाँ से जो current है वो आप को ज्यादा मिलता तो यहाँ पर यह कुछ ऐसा मिलता है लेकिन जो stopping potential मिलता आपको वह stopping potential वो यहाँ पर उतना ही मिलता है इससी potential पर जो है इस case में जो है जीरू होता फोटो इलेक्टिक करेंट तो अगर intensity भले ही अलग अलग रहे है लेकिन सब के लिए जो है stopping potential सेम रहता है बस अरते की frequency चेंज ना हो लेकिन अगर आप intensity को सेम रखते हैं और frequency को बढ़ाते हैं तो फिर stopping potential भी पढ़ता है तो बस इस वीडियो में इतना ही मिलेंगा आप से अगले वीडियो में किसी दूसरे टापिक के साथ अब तक लिए good bye